नमस्कार दोस्तों, तो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल DCE computer education में। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आज हम बात करते हैं कि ChatGPT के हेल्प से कैसे यूनिक आर्टिकल लिखें। सबसे पहले आप अपना क्रोम ब्राउज़र खोलेंगे तो इसमें आप ChatGPT अपने क्रोम में डालेंगे। तो अगर आप न्यू यूज़र हैं तो आपको लॉगिन डिटेल्स डालनी पड़ेंगी। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि ChatGPT से different types of articles, blogs हम लिख सकते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि अगर हम सिर्फ ChatGPT से आर्टिकल कोई भी जनरेट करते हैं तो वो 100% यूनिक नहीं होता, जिससे SEO optimisation में काफ़ी दिक्कत आती है। तो उसके लिए हमारे पास एक एक्सटेंशन है AIPRM, मैं आपको शो करवा देती हूँ। ये देखिए, हमारे पास ऑलरेडी ये ऐड है, ठीक है। ये आप क्रोम ब्राउज़र में जाके, जैसे ये यहाँ पर आप क्रोम वेब स्टोर में जाएंगे, यहाँ पर आप क्लिक कर लेंगे AIPRM। ये देखिए, यहाँ से मैंने ऑलरेडी इसमें ऐड कर रखा है अपने एक्सटेंशन में। आप यहाँ से अपने क्रोम में एक्सटेंशन ऐड कर सकते हैं जो कि ChatGPT से ही होता है। तो अगर आप जब ये ऐड करेंगे तो उसके बाद आपका ChatGPT में ये सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, ठीक है। ये बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। अगर आप सिर्फ विदाउट एक्सटेंशन ये यूज़ करते हैं ChatGPT तो आपके पास ये ऑप्शंस नहीं आते। इससे आप क्या होता है कि आप बहुत सारे आर्टिकल्स या फिर ये जैसे YouTube, Instagram, TikTok video script generate कर सकते हैं, सोशल मीडिया पोस्ट जनरेट कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं इसमें। तो हम सबसे पहले आज का हमारा जो कीवर्ड रहेगा वो होगा 12th education. यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं 12th education, ये आज का हमारा कीवर्ड है, ठीक है। इसके लिए हम सबसे पहले टाइटल जनरेट करेंगे। तो टाइटल के लिए यहाँ पर हमने ऑप्शन ये सेलेक्ट कर लिया है, ब्लॉग पोस्ट टाइटल जनरेटर। इसमें नंबर ऑफ टाइटल्स भी आ सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर 5 सेलेक्ट कर रखा है, आप चाहे तो 10 निकाल सकते हैं या 15 भी कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल हम 5 ही करेंगे। यहाँ पर हमने कीवर्ड डाल रखा है, क्लिक करेंगे। ये देखिए, हमारे पास 5 डिफरेंट तरीके के हमारे पास टाइटल्स आ गए हैं। तो इसमें से आपको जो भी टाइटल सूटेबल लगता है आप वो यूज़ कर सकते हैं। हम ये वाला टाइटल ले लेंगे, इसको हमने कॉपी कर दिया। उसके बाद इन न्यू चैट यहाँ पर हमने ये वाले सबसे पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया है, ये जो human rated 100% unique SEO optimised article. यहाँ पर हम अपना टाइटल पेस्ट करेंगे और यहाँ पर क्लिक।
ये देखिए हमारे पास टाइटल जनरेट आर्टिकल आ गया है टाइटल से रिलेटेड। ये हमारे पास पहले आउटलाइंस आ रही हैं कि टाइटल्स में आर्टिकल में क्या क्या रहेगा, ठीक है। यहाँ से आपका आर्टिकल आ चुका है, ये जनरेट हो रहा है। ये देखिए हमारे पास FAQs भी आ चुके हैं टाइटल्स के थ्रू कि हाँ जो उसमें है। तो इसमें क्या करेंगे कि अगर देखिए, अगर आप रीड कर सकते हैं सारे जितना भी है, अगर आपको सूटेबल नहीं लगता कि अगर आपको चाहिए कि नहीं और ज़्यादा फ्रेंडली टोन में होना चाहिए था या इन्फॉर्मेटिव टोन में होना चाहिए था, तो हम दोबारा इसको रीराइट कर सकते हैं, like rewrite this in friendly tone, click. ये देखिए हमारे पास रीराइट हो चुका है आर्टिकल ऑलमोस्ट। तो अब हमने इसको सेलेक्ट कर लिया, यहाँ से हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर जाएंगे online counter, online character count online, ठीक है, WWE, ये इसकी वेबसाइट है, आप इसको सर्च कर सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, आप इसमें आप अपना आर्टिकल पेस्ट करिए तो इसमें आपको वर्ड्स, करेक्टर, सेंटेंस, पैराग्राफ और स्पेस के नंबर डिटेल्स मिल जाती हैं। और इसके साथ साथ आपको ये भी देखने को मिल जाता है कि इसमें आपका जो कीवर्ड है वो कितनी बार यूज़ हुआ है, कितने परसेंटेज में यूज़ होता है, ठीक है। यहाँ पर आपको शो हो जाता है सब कुछ। तो अब क्या करेंगे, हम इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करके हम यहाँ पर डुप्लीचेकर में जाएंगे। क्या होता है कई बार कि हमें SEO optimisation के लिए 100% यूनिक आर्टिकल चाहिए होता है, लेकिन ChatGPT से कई बार डुप्लीकेट आर्टिकल्स भी आ सकते हैं, तो हम उसमें रिस्क नहीं ले सकते। तो इसलिए हम इसको एक बार प्लेगरिज्म चेक में भी डालेंगे। और प्लेगरिज्म चेकिंग के लिए ये बिल्कुल फ्री ऐप है और डुप्ली चेकर बेस्ट ऐप माना जाता है। तो इसमें हम क्लिक करेंगे।
ये देखिए, इसमें अब रिजल्ट शो हो जाएंगे आपको। जितना भी आपका प्लेगरिज्म कंटेंट होगा वो रेड मार्क हो जाएगा और जितना यूनिक होगा वो ग्रीन मार्क रहेगा। यहाँ पर आपको परसेंटेज में और उसके रिजल्ट भी शो हो जाएंगे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हमारा जो कंटेंट है वो 100% यूनिक है, इसमें कोई भी डुप्लीकेट कंटेंट नहीं है। 0% प्लेगरिज्म आया है हमारा, तो हमारा कंटेंट जो है आर्टिकल वो बिल्कुल रेडी है। तो अब यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे। अब हम इसको गूगल डॉक में पेस्ट करते हैं। ठीक, तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि कोई भी आर्टिकल या ब्लॉग हम लिखते हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या होती है हमारे पास, ग्रामरली। अगर ग्रामेटिकल मिस्टेक्स उसमें होती है तो वो पढ़ने में रीडेबल नहीं होता। तो उसके लिए अगर आप मैन्युअली करते हैं, कई बार ऐसा होता है मैन्युअली करने के बाद भी कुछ मिस्टेक्स रह जाती हैं। तो इसके लिए हमारे पास एक सॉल्यूशन है, एक ऐप आता है, ऐप हो या फिर एक्सटेंशन हो हमारे, जो हम गूगल क्रोम में हम यूज़ कर सकते हैं, ये आता है ग्रामरली। या आप गूगल क्रोम में भी सर्च कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर अगर हम ग्रामरली डालते हैं, ये देखिए एक्सटेंशन आ चुका है, मैंने ऑलरेडी ऐड कर रखा है। आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं, अपने क्रोम में ऐड कर सकते हैं। <clears throat> यहाँ से आप ग्रामरली ऐड करेंगे तो क्या होगा, जो जो ग्रामेटिकल मिस्टेक्स होंगी वो आपकी रेड मार्क हो जाएंगी। ठीक है, जैसे यहाँ पर टोटल 6 मिस्टेक्स आ रही हैं मेरे आर्टिकल में। तो यहाँ से जैसे ये रेड मार्क पे हम पॉइंटर लेके जाएंगे, ये क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये आ जाएगा करेक्ट चीज़। ये देखिए फेस your growth, ये देखिए। तो अब ये कंटेंट हमारा जो ये आर्टिकल है ये बिल्कुल रेडी है, इसमें कोई भी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नहीं है, प्लेगरिज्म फ्री है। तो अब हम इसे पब्लिश कर सकते हैं SEO optimisation के लिए। बाकी और ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करते रहिए। धन्यवाद।